हाई विनर्स आई होप योल आर वेल दिस साइड राजी वानन्द वल्कम टू क्रिप्टो मार्ग यूट्यूब चानल क्रिप्टो का रास्ता विनर्स आज की वीडियो में आप लोगों से बात करने आया हूँ ओवरॉल क्रिप्टो मार्किट के बारे में और इसके साथ साथ इस वीडियो में आप लोगों को शिबाईनू, डोज कोईन और ट्रोन के भी कुछ अपडेट देने की पूरी कोशिश करूँगा दोस्तो लास्ट 24 आर के कमपरिटिवली अगर आप लोग आज क्रिप्टो मार्किट चेक कर रहे हैं तो 3.91 परसेंट क्रिप्टो मार्किट जो है वो बुलिश आप लोगों को दिखाई दे रही हैं ये वीडियो मैं इस टाइम पर लगबग धाई बजे के आसपास बैट कर बना रहा हूं दोस्तो बिटकोईन एक बार फिर से अपने रिकवरी फेस में दिख रहे हैं लास्ट 24 आर के अंदर 4.14 परसेंट बुलिश क उसको कवर अप करके 91,000 से जादा की सीरीज में आ चुका है टैथर और यूएसडी आप भी जानते हैं क्रिप्टो करेंसी मार्किट में यूएसडी टी और यूएसडी सी दो मो स्टेबल कोईन है तो उन्होंने अपना जो प्रॉपर प्राइस चार्ट है या आप बोले अच्छे लेवल पर रिकावर कर रखा है यूएसडी कोईन के अगर आप बात करें तो आज की डेट में 78 रूपे से जादा एविलेबल हो चुका है लेकिन दोस्तों आज हम बात करेंगे स्पैसली डोज कोईन के बारे में सबसे पहले डोज कोईन जिसके उपर मैंने कल रा दिख रही है बुलिश दिख रही है फोर रूपीज 89 पैसा के आज पास आप लोगों को डोज कोईन यहां पर दिख रहा है डोज कोईन के फेवर में एक और पॉजिटिव निकल कर आती है इथेरियम वेल्स की तरफ से इथेरियम वर्ज और डोज कोईन आर दा पॉपुलर मतलब कही न कहीं पर आज अगर आप माइनिंग की टर्म में बात करो तो माइनिंग की टर्म में डोज कोईन को भी एक मोस्ट प्रॉफिटेबल क्रिप्टो बोला जा रहा है और दोस्तों आप लोग जानते हैं यह क्यों है बिकॉज ओफ जब से फादर्स डे के दिन 19 जून के बाद से इलियोनमस ने अपने ओफीशिल ट्विटर प्रॉफाइल पर ये ट्विट किया कि I am just keep supporting डोज कोईन उसी तन से डोज कोईन जो है वो लगातार आप लोगों को अप दिखना स्टार्ट हो चुका आज लगातार तीसरा दिन है डोज कोईन आपको थोड़ा बोती सही लेकिन बढ़ता हुआ दिख रहा है बुलिश की तरफ दिख रहा है और अगर आप इसी के फेवर में एकोड ट्विट सुने एलियोनमस री आइटरेट सपोर्ट्स फोर डोज कोईन आफ्टर फेसिंग आप दे एक क्रिप्टो लॉसूट कई न कई पर बिट्कोईन के डाउन होने से जब ग्लोबली क्रिप्टो मार्कट में इंपेक्ट आता है और जो बड़े इनवेस्टर्स और होलडर से उनको डाउन दिखता है तो कई न कहीं पर वो किसी नहiset क्रिप्टो कोईन को दिया जाता है तो फाइनली 19 जून को ये ट्विट आया ट्विट इसलिए आया बिकॉज बिटकोई अपने डाउन सेज में था बिटकोई ने थोड़ा वोत रिकवरी करना स्टार्ट किया और इधर से डोज कोईन को सपोर्ट मिली दुबारा से पबिकली हाला कि पूरा वर्ल जानता है कि डोज काइन के सपोर्टर है लेकिन टाइम टू टाइम जब वो ट्विट आते रहते हैं तो वो कही न कही पर पबिकली अनाउंस होता रहता है कि येस वो अभी तक भी है तो अब कही न कही देखिए इस आर्टिकल को समझने के कोशिश कीजिए मैं आपको पहले दो लाइन पढ़के सुनाता हूँ टेसला सी यो इलियोनमस इस वन्स अगेन कंफर्मिंग इस रिपोर्ट फॉर पॉपुलर मीम टोकन डोज कोई मतलब इस नोट टोटली अब बाउट जितनी भी डोज बेस कॉम्मिंटी है चाहे आप लोग शिवा इनू की बात करो बेबी डोज कोई की बात करो इन सब के फेवर में एक ही ट्विट था क्योंकि ये सब जो कॉम्मिंटी है वो कही न कहीं पर या तो इंस्पारिंग है कही न कहीं पर या तो राइवल कॉम्मिंटी है और सारी कॉम्मिंटी जो है वो डोग बेस्ट है आप चाहे बेबी डोज है डोजी लोन मार्स है इवन आप लोगों को लास्ट तीन दिन पहले से देखने को समझ भी आ रहा होगा लेकिन फिर भी डोज कोईन को लेकर लोग इतने positive क्यों है क्योंकि especially जो नाम है वो डोज कोईन का है तो definitely डोज कोईन के pump होने के chance जादा बढ़ जाते हैं और उसी का result आप देख रहे हैं वीडियो बनाते बनाते 24 hour में अब 5 की ratio के आगे 7.26 4.97 रुपीज का dogecoin पहुंच चुका है लेकिन अब यहीं पर बिना किसी highlighted के बिना किसी hype के एक ऐसे ecosystem based project की मैं बात करने जा रहा हूं जो अपने potential पर बढ़ रहा है किसी highlighting की बज़े से नहीं बढ़ रहा proof of work से बढ़ता जा रहा है और अपने ecosystem को day by day strong बनाता जा रहा है दोस्तों उसका नाम है Tron अगर आप Tron को देखे तो last 24 hour के अंदर 5.55% Tron improve हुआ है और एक बार फिर से 5 रुपे के उपर का coin बन चुका है last 7 dollars में हाला कि 3.71% जो है वो बहुत कम है Tron के लिए लेकिन फिर भी Tron TRX का ecosystem strong है और वो day by day अपने proof of work potential को proof करता है तब ही आप लोगों को Tron की valuation अच्छी देखने को हमेशा मिलती है हाला कि Tron के साथ कोई बहुत बड़ी-बड़ी personalities नहीं है लेकिन Tron अपने ecosystem में अच्छे projects को जोड़ता है, blockchain को बहुत supportive रखता है, blockchain की speed पर बहुत ध्यान देता है, scalability, mutability पर बहुत ज्यादा ध्यान देता है और अपने ecosystem को worthwhile बनाता है, usable बनाता है people के लिए इसलिए Tron based जो है वो project बहुत अच्छे market में चलते हैं और आपको Tron TRX से continuity कही न कहीं पर profit निकालने का मो जो Tron cloud based mining है, वो fraud है, तो please Tron mining के चक्कर में ना पड़ें, सिरफ आप लोग Tron TRX के ecosystem को देखा करें, जो Tron की official website से mining का procedure है, उसी को follow up करें, इसके इलावा जितनी भी crypto market में Tron based mining चल रही है, वो सारी की सारी fraud है, confirm आपको बता रहा हूं, तो please Tron mining के चकर में ना पड़े, official website visit क करें Tron की, और वहां देखें, अगर कोई mining का system है, तो वहीं समझें, इसके इलावा किसी भी YouTuber की वीडियो को सुन कर, या कुछ भी unnecessary कोई content सुन कर के आपको Tron की mining से पैसा में लेगा, पहले registration के लिए इतना जमा करा दो, please ऐसा ना करें, क्योंकि Tron की official website पर mining related कुछ भी चीज available नहीं है, तो प्लीज इस बात पर ध्यान रखिए, Tron एक बहुत best ecosystem है, और लगातार अपने users को benefit देता रहता है, Tron TRX buy करके रखो, future के point of view से अच्छा project है, इसके अलावत तीसरी अगर मैं बात करूं, तो most rival community of Dogecoin, Shiba Inu, जिसने last 24 hour के अंदर 9% से ज़्यादा का bullish लिया है और 9 hour में dot के बाद 30 के साथ 69 की series में आज सुका है, 7 days के comparatively जो last 24 hour में price comparison है, वो काफी अच्छा निकल करा रहा है, लगबग 4% जो वो improve हुआ हुआ है, 9% की upgradation last 24 hour में Shiba Inu में, इसका सीधा सीधा impact आप लोग Dogecoin से ही देख सकते हैं, और इसी के बाद, अगर मैं inspiring community की बात क डालते हैं, तो अब आप देखिए, Dogecoin भी एक बार फिर से बापसी करता हुआ, 6-0 में, 1-0 पर पहुँच चुका है, और लगबग 10.53% improve हुआ है, हाला कि देखिए, Baby Dogecoin के ecosystem है, Baby Dogecoin को कोई ना utility मिली, ना ही कोई listing मिली, ना ही कोई highlighting है, बस Dogecoin की support में Leon Musk का tweet आया, और crypto market म आप लोगों ने Shiba Inu और Baby Dogecoin दोलों के price को बढ़ता हुआ देखा, एक बार फिर से Baby Dogecoin के holders को एक अच्छा लग रहा होगा कि Baby Dogecoin एक फिर से 70 की जगा, 6-0 में आ गया, दोस्तों कुछ भी नया development नहीं हुआ है, सिरफ और सिरफ news से project highlight हो रहे हैं, फिलाल, जब तक best utility या अच्छा कोई नया रास्ता नहीं मिलता, Baby Doge और Shiba Inu को इनका price ऐसी आप लोगों को थोड़ा बुत अप और डाउन दिखेगा, लेकिन सारा price depend है इनके ecosystem के उपर और ecosystem dependent है utility पे, उसी utility पर depend होती है token की liquidity और liquidity मिलती है कही न कहीं पर exchanges की listing से और कहीं न कहीं project को strong बनाने से, तो unnecessary highlighting news के चक्कर में अपनी saving से extra buy ना कीजिए, overall बाकी आप लोग अपने research करिए, आप लोगों को crypto की अच्छी knowledge है, research करिए, आपको लगता है token buy करने चाहिए तो करिए, otherwise mining based project पर focus कीजिए, अब दो project based mining जो है वो वीडियो आप लोगों को शुरू आज कर चुका हूँ मैं अप किया जा सके, so this is the overall latest update for today, thank you so much for watching this video and please do subscribe crypto mark youtube channel for more updates, thank you so much